अगर आप लोग अपने मार्कशीट में अपना नाम, date of birth, father's name, कोई भी चीज़ को करेक्शन करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है, आप घर बैठे ही अपने स्मार्टफोन से अपने मार्कशीट यानी कि सर्टिफिकेट में कोई भी चीज़ को करेक्शन कर पाएंगे। करेक्शन करने के लिए आपको गूगल पे आना है और आपको गूगल पे सर्च करना है UPMSP। ध्यान रखना, आपको UPMSP search कर देना है। जैसे ही आप गूगल पे UPMSP search करते हैं तो सबसे फर्स्ट नंबर पे आप देखेंगे आप लोगों के सामने UPMSP.education.in का वेबसाइट शो हो रहा है। तो आपको इसी वाले वेबसाइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आप सभी लोगों के सामने माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जनहित गारंटी सेवा। तो आपको सिंपली दोस्तों इस वाले ऑप्शन पर ही क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। तो मैं आपको बता दूं कि आप इस वेबसाइट के जरिए क्या-क्या संशोधन करा पाएंगे, जैसे कि मूल प्रमाण पत्र जारी करना, प्रमाण पत्र में आपका प्रमाण पत्र कहीं पर खो गया है तो आप उसका दूसरा यहाँ पर कॉपी निकलवा सकते हैं, मूल पत्र जारी करना, उसके बाद अंक पत्र पे द्वितीय कॉपी जारी करना, यानी कि अगर आपका अंक पत्र कहीं खो चुका है तो आप उसे निकलवा सकते हैं। और उसके बाद संशोधन प्रमाण पत्र जारी करना, यानी कि आपका मार्कशीट में आपका नेम या फिर डेट ऑफ बर्थ या फिर फादर्स नेम कुछ भी चीज़ करेक्शन कराना है तो आप पाँचवें स्थान से कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको मिलता है जनहित गारंटी अधिनियम 2011 के अंतर्गत विभिन्न सेवा के उपयोग के लिए नए पंजीयन हेतु। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ क्लिक करें के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। अब यहाँ पर आप लोगों को अपना एक user id और पासवर्ड बनाना होता है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपना एक mobile number, एक ईमेल आईडी फिल करके सेंड ओटीपी पर क्लिक कर लेंगे। तो आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। तो आपको उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करके यहाँ पर कंप्लीट करना होता है प्रोसेस, और उसके बाद आप लोग अपना user id और पासवर्ड जनरेट कर पाएंगे। अगर आप लोग user id और पासवर्ड जनरेट करने में कोई भी समस्या आ रही है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा, जिसे आप लोग देख करके user id और पासवर्ड जनरेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर सिंपली दोस्तों मैं लॉगिन करे ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास पहले से ही इसका user id और पासवर्ड है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर user id और पासवर्ड बना लेना है। तो आपको user id इस वाले बॉक्स में फिल करना होता है। पासवर्ड जो आप बनाते हैं उसे आपको यहाँ पर फिल करना है। सुरक्षा कोड में दोस्तों आपको नीचे कुछ कैप्चा कोड शो होता है, तो आप लोग इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे। अगर आपको ये कैप्चा कोड समझ नहीं आ रहे तो आप रिलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये कैप्चा कोड यहाँ पर दूसरा आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है, लॉगिन के बटन्स पर आपको क्लिक कर लेना है। अब आप यहाँ पर देख पाएंगे कि हम लोग सक्सेसफुल लॉगिन कर चुके हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेवा चुन कर बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको क्या चेंजिंग करना है। जैसे कि मान लीजिए हमें अपने दसवीं के मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ या फिर फादर्स नेम या फिर अपना ही नेम बदलना है तो हम लोग पाँचवें वाले स्थान पर संशोधित प्रमाण पत्र जारी करने हेतु पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे ही टिक करते हैं और उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, चुनी गई सेवा से संबंधित पत्रों को अपलोड करें। ध्यान रखना यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होता है, उसके बाद ही दोस्तों आप लोगों का यहाँ पर प्रमाण पत्र आपके पास सेंड कर दिया जाता है। इसके पहले जब आप लोग अपना user id और पासवर्ड जनरेट करेंगे तो वहाँ पर आप लोगों से डिटेल्स पूछा जाता है, जैसे कि पिन कोड, आपका नेम, आपके एरिया का नाम। तो आप लोग जो वहाँ पर अपना डिटेल्स भरते हैं उसी पर आप लोगों का मार्क्स पोस्ट ऑफिस पर सेंड कर दिया जाता है। तो आप लोग चुनी हुई सेवा के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आप सभी लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर आप देखेंगे सेवा का नाम हम लोगों को क्या है। यहाँ पर आप लोग अपने जनपद का नाम सिलेक्ट कर देंगे। आवेदक का नाम दोस्तों कौन आवेदक कर रहे हैं, उनके पिता का नाम भरना है, मोबाइल नंबर आपको भर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपने ईमेल आईडी को भर देना है। यहाँ पर आवेदक का पहचान पर जैसे कि आधार कार्ड यहाँ पर सिलेक्ट हुआ है तो यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर आपको भर देना है। यहाँ पर आपको अपने एड्रेस पूरा भरना है, जो भी आपका एड्रेस है। और उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है थाना, तो आप लोगों का जो भी थाना जहाँ पर है आपको भरेंगे। यहाँ पर पोस्ट ऑफिस आपको भर देना है और यहाँ पर आप देखेंगे जनपद, यानी कि जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप किस राज्य से हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश से हैं तो उत्तर प्रदेश यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। बगल में आप लोगों का पिन कोड पूछा जाता है तो आप लोग अपने एरिया का पिन कोड नंबर यहाँ पर फिल कर देंगे। अगर आप लोगों को अपने एरिया का पिन कोड नंबर नहीं पता है तो आप लोग अपने आधार कार्ड के बैक साइड पे देखेंगे तो आप लोगों का पिन कोड वहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद परीक्षा के प्रकार के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, जो भी दोस्तों आपको जिस पर भी चेंजिंग कराना है आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप किस सन में हाई स्कूल पास किए हैं, इंटर पास किए हैं, जो भी है आप लोग यहाँ पर सन लिख देंगे। उस रोल नंबर को दोस्तों आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद सेव न्यू रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप सेव न्यू रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आप लोगों से सब डॉक्यूमेंट्स पूछा जाता है कि आप लोगों के पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स है, आप लोग क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पर भरने से पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग एक बार ध्यान से इसके सेव करके न्यू रिक्वेस्ट पर जब क्लिक करेंगे, जो भी आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगा जा रहा है आप लोग उस डॉक्यूमेंट को पहले से ले लीजिए और उसके बाद उसका एक स्कैन कॉपी करके यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। जैसे ही आप अपलोड करते हैं और आप लोगों के मार्कशीट जैसे संशोधन कर दिया जाता है, करेक्शन कर दिया जाता है, तो आप लोगों के पिन कोड पर पोस्ट ऑफिस के जरिए भेज दिया जाता है। दोस्तों हम उम्मीद करेंगे आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।